मैंने अक्सर देखा है कि पानी के साथ आपका बरताव बहुत पवित्र है मैंने अभी देखा, जब आप पानी पीते हैं, आप उसे बहुत च्रद्धा से छूते हैं जैसे हम भगवान की फोटो को छूते हैं तो वह क्या है? वह क्या है जिसके बारे में आप हमें बताना चाहते हैं? देखे, आप उन भगवानों में श्रद्धा रखते हैं जिने आपने नहीं देखा है मैं उस भगवान में श्रद्धा रखता हूं जिसे मैंने देखा है जो खाना आप खाते हैं, जो पानी आप पीते हैं, जिस हवा में आप सांस लेते हैं, जिस मिट्टी पर आप चलते हैं, ये वो चीजें हैं जो आपको जिन्दा रखती हैं, आप उसी से बनी हैं, आपका शरीर ही उससे बना है, है न? मैंने आपके एक इंटर्व्यू में सुना, आपने कहा यह जीवन बनाने वाला तत्व है, बिल्कुल, सच है, तो अभी आपके जीवन में सबसे कीमती चीज कौन सी है, खुद जीवन, जीवन ही है, कुछ और नहीं, आप अभी जिन्दा है, बस, तो तीन दिन अगर हम आपको आपको पानी की एक बून भी न दे, और मैं भगवान के भेश मे आओ, जो भी भगवान आप चाती हैं, आप गंडपती को पसंद करती हैं, मैं गंडपती के भेश मे आओ, हाँ? आप क्या मांघेगी? पाणी. पाणी, और क्या? तो, हम हमेशा से इस बारे में कि जल एक जीवन है, ये एक जीवित शक्ती है, अगर ये जीवित नहीं है, तो ये आपको कैसे जीवित रखता है, अगर हवा में जीवन नहीं है, तो वो आपको कैसे जीवित रखती है, ये आपके जीवन का अधार है, लेकिन तथा कतित भौतिक विज्ञान लंबे समय से इ मैंने कहा मैं नहीं पढ़ूँगा हम हजारों सालों से ये कहते आ रहे हैं क्योंकि हमें हमेशा से ये पता है कि जल जीवन है और हम जानते हैं कि पानी में याददाश्त होती है दक्षन भारत में हम पानी को एक खास तरह से रखते हैं हम उसे खास तरह के बरतन में रखते हैं अगर आप उसके प्रती शद्धा नहीं रखते जो आपके जीवन का स्त्रोथ है, तो आप कौन सी दूसरी चीजों के प्रती शद्धा रखते हैं, वो सब खोखली शद्धा है। आप एक ऐसी चीज के प्रती शद्धा रखते हैं, जैसे आपने देखा नहीं है, सिर्फ इसलिए कि किसे ने आपको सिखाया, नहीं, मैं उन सब चीजों के प्रती शद्धा रखता हूँ, जो मेरे लिए माइने रखती हैं, पानी, मिटी, हवा, भोजन, लोग, लोग, आदमी औरत, बच्चा, पशु, पेड़, सब कुछ, मैं उन सब के प्रती शद्धा रखता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि यही अभी हमारा जीवन बना रहे हैं, तो महतुपून ये है, कि आप एक जीवन है, ये एक बुनियादी सच है, बाकी सब आपकी कलपना है, है ना, आ आपके दिमाग में चल रहा है, क्या आपको लगता है, ये सच है, माफ केज़े, आप सिनिमा में हैं, तो मैं ये उदारन दे सकता हूँ, लोग जाकर एक सिनिमा थेटर में बैठते हैं, लाइट बंद है, रोशनी में वो काम नहीं करेगा, लाइट बंद करके सिनिमा देख है, वो तमाम खराब निर्देशित फिल्में देख रहा है, और आप सोचने लगते हैं कि ये हकीकत है, नहीं, ये सिर्फ आपकी दिमागी बकवास है, तो आपका दिमागी नाटक, आप सोच रहे हैं कि अस्तित्व का सच है, यही हमारी इन सभी समस्याओं की जड़ है, तो कि अनुसार आप ऊपर किसी भगवान को देखती हैं, है न, हर कोई ऊपर ही देखता है, तो वो सब बादलों के अगल बगल में होंगे, मैं पूछ रहा हूँ, मेरा मतलब है ये सब तो कल्पना है, तो ये आपके दिमाग में सच है, लेकिन पानी अस्तित्व की सच चाई है अगर एक दिन आपको पीने के लिए पानी न मिले, वो दिमागी नहीं है, तो कावेरी पुकारे कोई दिमागी चीज नहीं है, ये अस्तित्तों के बारे में है, ये वास्तविक है